Hello friends, and lastly this is the time for the discussion about the R3 All India and R3 states. आपको पता है राउंड टू के रिजल्ट्स ऑलरेडी डिक्लेयर हो चुके हैं, थर्टी फर्स्ट को ही है, टुडे फर्स्ट ऑफ सितंबर है। तो अभी आप इस स्टेज में हैं कि आप डिसाइड कर सकें राउंड टू ऑल इंडिया के रिजल्ट देख के कि आपको राउंड थ्री ऑल इंडिया में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, या राउंड थ्री के रिजल्ट्स को छोड़ के आपको राउंड थ्री स्टेट के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए या नहीं चाहिए करना चाहिए, या हमें कुछ ऐसे सीट्स को ऑप्ट करना चाहिए जो कि स्टेट वैकेंसी तक जा सकते हैं और round three either all India state से ना मिले। तो आपकी स्ट्रेटेजी कुछ भी हो सकती है। That's why we are coming with this session that is pre planned. आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, रीजंस बिहाइंड this कि एक तो रिजल्ट आ चुका है, दूसरा डिफरेंट स्टेट्स के काउंसलिंग राउंड टू के ऑन गोइंग हैं और कुछ स्टेट्स ऐसे भी हैं जिनके राउंड वन के भी अलॉटमेंट्स अभी नहीं हुए हैं कंप्लीट। बट जैसा कि आप जानते हैं, आपको पता है क्लियरली अबाउट कि दैट जो भी काउंसलिंग प्रोसेस होता है, टोटल सीट्स के जो फिफ्टी परसेंट सीट्स होते हैं वो ऑल इंडिया से फिलअप होते हैं और फिफ्टी परसेंट सीट्स होता है स्टेट कोटा से फिलअप होता है। एमसीसी जब स्टार्टिंग काउंसलिंग किया था तो उस समय आप देखेंगे कि जो काउंसलिंग का शेड्यूल आया था वो उसका जो स्टेप था, राउंड वन ऑल इंडिया का होगा, then round one state का होगा, round two all India, then state round two, round three all India, then state round three, then again state all India round होगा, then state का स्टेट राउंड होगा, स्टेप बाय स्टेप। पर्पस क्या था? ताकि मैक्सिमम टू मैक्सिमम सीटों पे ब्लॉकिंग को रोका जा सके। बट जैसा कि अभी आप काउंसलिंग प्रोसेस देख रहे हैं, राउंड वन में रिजल्ट्स तो हुए हैं बट राउंड टू में जो मैसिव शिफ्टिंग देखने को चाहिए था वो नहीं मिला। इसके पीछे के लॉजिक्स को मैं बताऊंगा और मैं आपके प्री प्लान्ड स्ट्रेटेजी में भी मैं आपको हेल्प करूंगा कि आपको करना क्या चाहिए इस स्टेज में। तो चल चलते हैं, हम बात करते हैं पहले कि जो अभी रिसेंटली नोटिस आया है क्या है और इसको हम कंपेयर करते हैं प्रीवियस नोटिस से। क्योंकि मैं इस नोटिस को डिटेल्स में नहीं जा रहा हूं, जो कि जो कि पहले first round, second round, round two में क्या होगा, राउंड थ्री में क्या होगा, जो ऑल इंडिया ने डिक्लेयर किया था। इससे पहले हम एक बार डिस्कस करना चाहेंगे, आप, आप आपके साथ डिस्कशन करना चाहेंगे कि जो जो लोगों को नहीं पता है उनको उनके लिए मैं बताऊं कि पहले की स्ट्रेटेजी क्या थी राउंड थ्री की। तो राउंड थ्री की स्ट्रेटेजी आप देख सकते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया राउंड की थी कि इसमें आइदर फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर, कर सकते हैं, राउंड वन राउंड टू में पार्टिसिपेट नहीं किया तो डायरेक्टली राउंड थ्री में आइए। पॉइंट नंबर डी में जहां पे जाएंगे तो यहां पे आपको ज्यादा बेटर समझने को मिलेगा। जो भी रजिस्टर राउंड टू में थे और उनको सीट अलॉट हुआ और उनकी पेनल्टी के साथ वो एक एग्जिट हो गए, वो भी राउंड थ्री में जा सकते हैं। बट जिनको कोई सीट ही राउंड वन राउंड टू में नहीं अलॉट हुआ, वो भी राउंड थ्री में जा सकते हैं। अगर राउंड थ्री में, राउंड टू से राउंड थ्री का भी अपग्रेडेशन हो सकता है। ये पर्पस है स्लाइड का कि इसमें आप कहीं भी ये मेंशन नहीं है कि व्हाट अबाउट द स्टूडेंट जिनको राउंड वन में सीट्स मिला, राउंड टू में उनका अपग्रेड नहीं हुआ, बट उनका राउंड थ्री में जाना है, उनके विषय में कंप्लीट डिटेल्स नहीं दिया हुआ था। यानी कि उनके पास यही ऑप्शन बच रहा था कि आप अपने सीट को लेफ्ट आउट कीजिए, सीट से रिजाइन दीजिए, then you participate in round three all India. तो बट जिनको राउंड टू में मिला था वो सिर्फ पेनल्टी देके सीट को भी रख के अपग्रेड कर सकते थे। तो ये एक बहुत बड़ा डिस्क्रिपेंसी था जो काउंसलिंग प्रोसेस में, जो कि पहले नोटिस नहीं हुआ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हर साल एमसीसी क्या करता है कि अपने जो रूल्स है वो टाइम के साथ चेंज करता है। इसका ड्रॉबैक भी एक बहुत बड़ा है। इसमें स्टूडेंट नहीं डिसाइड कर पा कर पाते हैं कि उन्हें ऑल इंडिया से लेना चाहिए या स्टेट से लेना चाहिए। वो काफी ज्यादा कंफ्यूजन स्टेट में रह सकते हैं और इसका फायदा एमसीसी भी उठाता है, जिसपे कहीं ना कहीं से ऑब्जेक्शंस होना चाहिए कि हम अपना फीस को क्यों पेनल्टी के रूप में दें, क्योंकि ये फॉल्ट एमसीसी का है। कैसे एमसीसी का फॉल्ट है? सपोज एक टाइम शेड्यूल डिसाइड होता है कि राउंड वन के काउंसलिंग होंगे, फिर राउंड टू के होंगे, फिर राउंड थ्री के होंगे, उस बीच में स्टेट को राउंड कंडक्ट कर लेना। अब राउंड वन ऑल इंडिया के हो गए और बाकी राउंड टू ऑल इंडिया के हो गए, बट बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं कि राउंड टू अपना जो कंडक्ट कर रहे हैं ऑल इंडिया के बाद तक ले जाएंगे राउंड थ्री के, इस बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे। बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो कि राउंड टू स्टेट्स के उनके रिजल्ट्स आने वाले हैं, इनके ज्वाइनिंग ऑल इंडिया राउंड टू के खत्म हो जाएंगे उसके बाद। अब स्टूडेंट का रिजल्ट राउंड टू इधर भी आ गया, ऑल इंडिया में भी, स्टेट में भी आ गया, अल्टीमेटली सीटेज की ब्लॉकेज एज it is रह गई। तो ये एक बहुत बड़ा गैप है। बट राउंड टू से राउंड थ्री का जो अपग्रेडेशन है तो वाई वाई मनी? अगर आप डाटा को देखेंगे आप देख सकते हैं, आप जब आएगा उस समय आप एमसीसी से भी डिमांड कर सकते हैं कि कितने लोग राउंड टू से राउंड थ्री के लिए अपग्रेडेशंस में गए हैं। आप देखेंगे मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जिनको सीट्स मिले हैं, बेटर से बेटर सीट्स ही क्यों नहीं मिले हैं, आप कह सकते हैं ninety five percent, ninety percent student upgradation में डालते हैं। बट ये अपग्रेडेशंस के लिए फीस की रिक्वायरमेंट कहीं से नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये counselling process online counselling process है और ये पेनल्टी अमाउंट इतना कम है कि इससे ज़्यादा असर नहीं होता है। अल्टीमेटली इससे गवर्नमेंट को बेनिफिट मिलता है, स्टूडेंट को कोई बेनिफिट नहीं मिलता है। और स्टूडेंट क्वालिफाई किया है, अपने मेहनत से क्वालिफाई किया है, अच्छा रैंक जो भी किया है, जो रैंक किया उसके डिजर्विंग जो भी सीट्स मिलता है उसको मिलना चाहिए। अगर अपग्रेडेशन की फैसिलिटी में पेनल्टी की बात तब होनी चाहिए जब एमसीसी नोटिस जो फॉलो सेंड करता है स्टेट को और स्टेट एग्री भी होता है कि हम इस बीच में स्टेट की काउंसलिंग कंप्लीट कर लेंगे, आपका जो राउंड होगा उसके बाद के राउंड में मैं भी अपना प्रोसेस कर लूँ, बट ऐसा नहीं होता है और हर साल ऐसा होता है। और एमसीसी की तरफ से आप देख सकते हैं कि कुछ भी स्टेप्स नहीं लिया जाता है, कुछ भी पेनल्टी नहीं दिया जाता है on the state counselling authority पे, जब जो कि देना चाहिए या वार्निंग देना चाहिए कि आप ऐसा नहीं कर सकते, एक टाइमलाइन फिक्स होना चाहिए, रिजिड होना चाहिए, बट ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि एमसीसी खुद अपना चॉइस फिलिंग का डेट, रजिस्ट्रेशन का डेट एक्सटेंड कर देता है। उम्मीद कर सकते हैं कि फरवरी में जो रिजल्ट्स आया है वो रिजल्ट्स मार्च में कंप्लीट आपके स्कोर कार्ड्स भी अवेलेबल थे आपके पास और अगस्त में काउंसलिंग प्रोसेस शुरू होता है और इस बीच में एमसीसी इतना भी अपने टेक्नोलॉजी को डेवलप नहीं कर पाया है कि वो डाटा को बेटर वे में फिल्टर कर सके। और चॉइस बढ़ा लॉकिंग, टेक्निकल ग्लिच, आप अभी जो हाई कोर्ट में केस हुआ था उसमें देखिए, ये सब चीज नहीं आना चाहिए। इतना एक लॉन्ग टाइम मिला, डिजिटल इंडिया है, यहाँ पे ऐसा नहीं होना चाहिए। फिर भी काफी हद तक एमसीसी ने सुधार किया है, दैट ये एप्रिसिएशंस की चीज है, बट और भी होना चाहिए, इससे स्टूडेंट के बीच में अंतर नहीं पड़ेगा। मैं डिटेल डिस्कशन करूंगा। डिस्कशंस का पार्ट ये है, चूंकि यहाँ भी कहीं ना कहीं दिक्कत हो रहा है, चूंकि एमसीसी चॉइस फिलिंग का डेट कर देता है, रिजल्ट का डेट एक्सटेंड करता है, उसको देख स्टेट भी बढ़ा लेते हैं, स्टेट बढ़ा लेता है, कुछ नहीं होता। यानी कि जितने भी सारे स्टेट के राउंड टू कंप्लीट हो जाना चाहिए, उसके बाद ही ऑल इंडिया का राउंड थ्री करना चाहिए। चलिए अब हम बात करते हैं कि जो अभी रिसेंट नोटिस आया है वो क्या था, तब हम समझा पाएंगे डिटेल्स में इस रिगार्डिंग की क्या है। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये competent authority, who is the competent authority, don't know, किनके कहने पे ये बार बार डिसीजन चेंज होता है, don't know. But overall इस जो एक तारीख के थर्टी फर्स्ट का नोटिस दिया है, बट साइट पे एक तारीख को आया है, आज आया है, इसमें दिया गया है कि अपग्रेडेशन की फैसिलिटी राउंड टू से राउंड थ्री में किनको मिलेगी। राउंड वन में जिनको अलॉट हुआ वो फ्री एग्जिट हो गए थे, वो भी कर सकते हैं, बट वो विलनेस दिए होने चाहिए। राउंड टू में फ्रेशली उनको अलॉटमेंट मिला, वो भी अगर विलनेस देते हैं अपग्रेडेशन के लिए उनको भी मिलेगा। फ्री एग्जिट राउंड वन में हुए थे वो भी डायरेक्टली राउंड थ्री में जा सकते हैं। राउंड वन और राउंड टू का जो भी मिला वो सेटिस्फाई है तो पढ़ाई शुरू कर दे, नहीं सेटिस्फाई है तो विलनेस दें अपग्रेडेशन के लिए। यानी कि जिनको भी चाहिए उन सबको अलाउ किया गया है राउंड थ्री में। अब अभी जो ये नोटिस आया है इसमें मनी के रिगार्डिंग में कोई भी डिस्कशन नहीं हुआ है।
तो जो पहले डाटा की शेयर थी और अभी की डाटा के शेयर में अंतर है। क्यों बता रहे हैं ये चीज आप समझिए, चूंकि यहीं से मेन हमारा डिस्कशन शुरू होता है कि आपका स्ट्रेटेजी क्या होना चाहिए। राउंड टू में देखिए, राउंड टू एंड होने के समय में पहले एमसीसी ने क्या बोला कि एमसीसी एंड डीजीएचएस जो भी ज्वाइंट कैंडिडेट होंगे राउंड वन राउंड टू के, उनके डाटा को शेयर करेगा with state and state data को ज्वाइंट कैंडिडेट को शेयर करेगा। इस शेयर का क्या बेनिफिट हुआ, अगर सेम स्टूडेंट का रिजल्ट राउंड वन से राउंड टू में भी देखने को मिलता है, राउंड टू से स्टेट के भी राउंड टू में देखता है, स्टेट राउंड टू से ऑल इंडिया के राउंड थ्री में मिलता है। तो ये डाटा शेयर का कोई लॉजिक्स नहीं है। क्यों डाटा शेयर किया है रीजंस पता नहीं, बट जैसे आप राउंड थ्री की बात करें तो राउंड थ्री में यहां पे डाटा शेयर के साथ साथ क्या हो रहा है ये चीज को समझिए। एमसीसी डीजीएचएस डाटा को शेयर करेगा राउंड वन टू एंड थ्री जो कि ज्वाइंट कैंडिडेट है, और जो भी पार्टिसिपेटिंग पार्टिसिपेटिंग सारे ऑलमोस्ट स्टेट पार्टिसिपेट कर रहे हैं, और वो डाटा सपोज राउंड थ्री में आप ऑल इंडिया के ज्वाइंट हो गए, उस डाटा को फिल्टर करके स्टेट रिजल्ट निकलेगा। But what about round three? Round three अगर स्टेट से ज्वाइन कर रहे हैं तो आपका डाटा को जो फिल्टर होगा उसका यूज होगा stray vacancy of all India में, यानी कि डाटा की जो फिल्ट्रेशन होगी कि आपको सीट मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, ये होगा राउंड थ्री में। तो टिल नाउ अगर आपकी स्टेट की राउंड वन हुई है तब भी आप उसको पार्टिसिपेट कीजिए, राउंड टू के हुए उसमें भी पार्टिसिपेट कीजिए, क्योंकि आपका डाटा को फिल्टर नहीं किया जा रहा है टिल राउंड थ्री। आपके स्टेटस को अपडेट किया जा रहा है कि आपने ज्वाइन किया है, बट ऐसा प्रिवेंशन अभी तक नहीं किया गया, जैसा कि आप नोटिस में समझ सकते हैं कि हाँ अगर आपको अलॉट हो गया राउंड टू स्टेट में तो राउंड थ्री ऑल इंडिया में नहीं जा सकते, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, सबको अलाउड है। राउंड थ्री स्टेट की बात करें तो ऐसा नहीं मेंशन है कि राउंड थ्री ऑल इंडिया में मिल गया तो स्टेट में नहीं मिलेगा, क्योंकि यहां पे ये मेंशन नहीं किया गया कि क्योंकि जब तक आप ज्वाइन नहीं करेंगे तब तक तो आप स्टेट में जा ही सकते हैं। यानी डाटा की फिल्ट्रेशन तब होगी जब राउंड थ्री का रिजल्ट आ जाए और आपको वो ब्रांच मिला है उससे आप ज्वाइन करें, अलॉटमेंट के लिए बात नहीं हो रही है। तो आपका जो इस स्टेज पे स्ट्रेटजी होना चाहिए वो होना चाहिए कि आप स्टेट के राउंड टू में जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं बिल्कुल कीजिए। अगर आपको ऑल इंडिया से डीएनबी से मिला है सीट तो आप उसको ज्वाइन कीजिए, क्योंकि आप तो अलाउड हैं राउंड थ्री के लिए। और राउंड थ्री के रिजल्ट के बाद आप डिसीजन लीजिए कि आपको कंटिन्यू कहां करना है, क्योंकि टिल राउंड थ्री ऑल इंडिया में भी आप अलाउड हैं, स्टेट में भी अलाउड है। अंतर बस इतना ही है, सिर्फ और सिर्फ इतना ही है कि राउंड थ्री में अगर अगर वो आप राउंड थ्री में ज्वाइन नहीं करते हैं ऑल इंडिया रिजल्ट होने के बाद, तो आपके सिक्योरिटी मनी है वो काट लिए जाएंगे। तो सिक्योरिटी मनी काट लिए जाएंगे, सिक्योरिटी मनी डिडक्ट कर लिए जाएंगे, इससे आप स्टेट में नहीं जाएंगे ऐसा मेंशन नहीं। अलॉटमेंट इज डिफरेंट थिंग। क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूं? पहले मैं ऐसा नहीं बोलता था, पहले मैं बोलता था डिफरेंट थिंग। अभी मैं थोड़ा सा सिचुएशंस को देखते हुए चेंज कर रहा हूं। रीजंस बिहाइंड दैट कि जब डाटा की फिल्ट्रेशन नहीं हो सकती है तो आपके अपने रैंक के अकॉर्डिंगली बेस्ट चूज करने का अधिकार है। आप डेफिनेटली वेट कीजिए, आप स्टेट से मिलता है तो स्टेट से लीजिए। यानी कि टिल नाउ आपके पास जो मेरा मैसेज है वो है कि अभी राउंड टू ऑल इंडिया के रिजल्ट आए हैं, आपको लगता है कि राउंड टू ऑल इंडिया में जा सकते हैं, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए, अपग्रेडेशन में राउंड थ्री के डाल दीजिए, तब तक आपके स्टेट के राउंड टू हो जाएंगे। रिजल्ट्स आएगा, अगर लगता है कि यहाँ पे है तो उधर से छोड़ दीजिए, आपका फीस ही तो माइनस होगा और क्या होने वाला है। क्योंकि राउंड थ्री के बाद अगर आप छोड़ते हैं तो आपको पता है केवल फीस हटा के तो दे रहे हैं, ठीक है। तो ये स्ट्रेटेजी अपनाना चाहिए। अभी तक ये क्लियरिटी यहाँ पे नहीं हुआ कि व्हाट अबाउट द डॉक्यूमेंट्स, कि राउंड टू में आपको मिला है, राउंड टू से राउंड थ्री ऑल इंडिया अपग्रेड कर रहे हैं, बट डॉक्यूमेंट तो आपका आप अगर मान लीजिए अलॉटेड इंस्टीट्यूशन में रात जा रहे हैं, जमा है, उस केस में क्या होगा ये मेंशन नहीं, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ सिक्योरिटी डिपॉजिट की बात की गई है कि सिक्योरिटी डिपॉजिट आपसे रख लिया जाएगा, ठीक है। सेकेंड थिंग्स, अपग्रेडेशंस की भी बात की गई है कि राउंड टू सीट्स ज्वाइन जो कि राउंड थ्री में जाएंगे अपग्रेडेशंस के लिए, once joined he can not upgrade, upgrade और रिजाइन्स। तो आपको तो अलॉट हुआ है, ज्वाइन जब नहीं किए हैं तब तक तो कोई दिक्कत नहीं, उस समय तक आपको पता भी चल जाएगा कि आपके स्टेटस क्या है, उस समय नहीं ज्वाइन कीजिए, स्टेट में आप, आप आके पार्टिसिपेट कीजिए। यानी कि यहाँ पे जो अभी तक जो काउंसलिंग का प्रोसेस चल रहा है इसमें स्ट्रे वैकेंसी में जाके बहुत सारे वैकेंसी क्लियर होने वाला है, क्योंकि आइदर एक स्टूडेंट ज्वाइन करेगा, आइदर ऑल इंडिया से करेगा, नहीं तो स्टेट से करेगा, और जब एक सीट ज्वाइन करेगा तो ऑटोमेटिकली सेकंड सीट खाली बचेगा। बट इसका सॉल्यूशन सिंपल था कि एमसीसी को स्ट्रिक्ट होना है कि ऑल इंडिया के काउंसलिंग अगर हो रहा है तो उसके बाद स्टेट को एक पर्टिकुलर टाइम में रिजल्ट्स को पब्लिश करना ही करना है, और ज्वाइन कैंडिडेट के डाटा को ऑल इंडिया के साथ फिल्टर करके अगर रिजल्ट नहीं होता तो ये सोल्यूशन हो सकता था। सेकेंड, अगर आपको लगता है कि नहीं अपग्रेडेशन वन से टू, टू से थ्री अगर हो ही रहा है तो इसमें सिक्योरिटी डिपॉजिट और पेनल्टी के मैटर नहीं होना चाहिए, क्योंकि सबको जब आप अलाउ कर रहे हैं।
क्योंकि मैक्सिमम लोग तो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और चूंकि रीजंस बिहाइंड दैट की जो नंबर है, फिगर है, अगर उसको आप कैलकुलेट करके देखें तो 25,000 इंटू अगर गवर्नमेंट के अकॉर्डिंगली 45,000 स्टूडेंट भी हैं, उसमें से 40,000 लोग भी के पैसे अगर इधर उधर होते हैं या 10,000 के हिसाब से काउंट करें, वापस से फिर से डिपॉजिट करना पड़ रहा है मनी फॉर द काउंसलिंग और ऑल, तो ये ह्यूज अमाउंट होता है जिस, जिस, जिसके लिए पेनल्टी का रिक्वायरमेंट नहीं होना चाहिए। हाँ, पेनल्टी ऐसा होता कि इससे स्टूडेंट डरे और बिना चाहते हुए सीट को ब्लॉकेज करे, बट यहाँ ब्लॉकेज की तो बात ही नहीं हो रही है। बात हो रही है चूंकि स्टेट नहीं फॉलो कर रहा है रूल, ऑल इंडिया के भी शेड्यूल कंटिन्यूअस चेंज हो रहे हैं, तो स्टूडेंट ही नहीं डिसाइड कर पा रहा है कि उसे जाना किधर है, ऑल इंडिया में ना स्टेट्स में। तो फॉल्ट काउंसलिंग अथॉरिटी की तरफ से भी है, इसके वजह से स्टूडेंट इस कंफ्यूजन में आ चुके हैं। तो कंफ्यूजन दूर करने का सबसे बेस्ट वे यही है। जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे तो मैं सिंपली यही चीज़ बोलूँगा कि आप मैक्सिमम से मैक्सिमम इस वीडियो को शेयर करें, और कुछ भी आपको डाउट्स या अपडेट्स होता है तो आप हमसे जुड़ सकते हैं on this at the rate doctor Niraj Singh. ये हमारा यूट्यूब है, सब्सक्राइब कीजिए इसको ताकि आपके पास कोई भी नोटिफ कोई भी वीडियो अपलोड होता है तो नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। And thank you so much. जो हमारा प्री प्लान प्लान था वो यही था कि अगर ऑल इंडिया चेंज कर रहा है तो आपको उसके अकॉर्डिंगली चेंज करना चाहिए, क्योंकि all are allowed as per notice, यहाँ पे कोई चेंज नहीं हो रहा है। इसके बावजूद भी अगर कोई कंफ्यूजन रह जाता है देन डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। I will try to sort out your query as early as possible. Thank you.